हेलो दोस्तों, आज बनाते हैं स्वादिष्ट मसालेदार धाबा स्टाइल गोबी मटर की सबसी फुल गोबी में विटमिन सी, अंटी ओक्सिंट और फाइबर भरपूर मातरा में पाया जाता है तो इसे खाने में जरूर शामल करें इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक आसान सा मसाला तयार करेंगे लेंगे 3-4 इंच सूखा नारियल कद्दू कस करके फिर डालेंगे 2-3 इंच अद्रक कद्दू कस करके 15-20 लसन की कलिया थोड़ा हरा दन्या इसे इस तरह दरदरा पीस लेंगे फिर लेंगे आदा किलो फूल को भी साफ करके छोड़े तुकडों में काट लेंगे और 2-3 बार पानी से धो लेंगे फिर उसमें थोड़ा नमक डालेंगे और 2-3 ग्लास उबलता हुआ पानी डाले और 20-30 मिनट रखते और लेंगे दो मीडियम साइज प्यास बारी काटके एक से दो मीडियम साइज टमाटर बारी काटके एक से दो मीडियम साइज आलू बारी काटके और 500 ग्राम ताजा मतर तब तक फूल को भी को गरम पानी में 30 मिनट बिगवे हो गए है और हमें मसाला भी तयार कर लिया है तो अब लेंगे एक कड़ाई डालेंगे 8-9 चोटे चमच तेल तेल करम होने पे डालेंगे राई राई तड़कने पे डालेंगे जीरा और बारी कटे हुए प्याज कुछ सेकंड्स प्याज को भूनेंगे फिर डालेंगे आदा चोटा चमच नमक इससे प्याज जल्दी भूनते हैं एक मिनट और प्याज को भूनेंगे फिर डालेंगे दरदरा पिसा हुआ मसाला और प्यार के साथ इसे अच्छी तरीके से भूनेंगे दो से तीन मिनट भूनने पे आप देखोगे कि मसाले में तेल चूट रहा है फिर डालेंगे दो से तीन चमच लालमिच पाउडर आदा चमच हल्दी पाउडर और मसाले को मिला लेंगे फिर डाले बारी कटे हुए टमाटर मसाले के साथ मिला ले और धक्के इसे एक से दो मिनिट पकाएंगे दो मिनिट बाद खोले आप देखोगे टमाटर पग गए है फिर इसमें डालेंगे बारी कटे हुए आलू और इसे भी दो मिनिट ढखके हम पकाएंगे दो मिनिट बाद आप खोलो आप देखोगे आलू थोड़े नरम हो गए है फिर इसमें डालेंगे हम ताजा हरे मटर लगबग 200 ग्राम यह अच्छी तरीके से 102 मिनिट भूनेंगे फिर डालेंगे फूल गोपी के छोटे तुकडे और अच्छी तरीके से 1-2 मिनिट मसाले के साथ भूनेंगे और इसे ढखके 1-2 मिनिट पकाएंगे दो मिनिट बाद खोले और आपको जितनी पतली या गाडी चाहिए उसे साब से आप आधा गलास या एक गलास गरम पानी डाले और ढखके पाच मिनिट इसे पकाए पाच मिनिट बाद खोले और चेक करें कि सबसी पक गई है और नहीं अगर नहीं पकी तो आप थोड़ी देर और ढखके इसे पका सकते हैं और लो तयार है स्वादेश टाबा स्टाइल को भी मटर की इसे आप पूरी रोटी या चावल के साथ इंजोई कर सकते हो तो जरूर बनाए और हमें लाइक और कॉमेंट करके बताए कैसे बनी थैंक यू